Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में मैं आपको एक ब्रेकिंग न्यूज देने जा रहा हूँ जो बिल्कुल ऑफिशियल है और वो इस प्रकार से है कि इंडिया में री NEET 22 छह सेंटर पर होगा, यानी सिक्स सेंटर्स पर री नीट होगा। ये सेंटर कौन-कौन से हैं और ये Exam date क्या रहेगी, कौन सी डेट को ये री नीट कंडक्ट होगा, इसके बारे में बताने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप Counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें मैंने वो सारी चीजें दे दी हैं जो आपको लिए जानना बहुत जरूरी है, जैसे seat matrix, cut off, choice list 2022 में आपको कैसे फिल करनी है उसके बारे में पूरी जानकारी है इसमें। इसके बाद सर्विस बोर्ड के बारे में जानकारी, डॉक्यूमेंट्स के बारे में जानकारी, हर एक स्टेट के Counseling प्रोसीजर के बारे में जानकारी इस बुक में दी गई है। तो ये आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। जैसे ही आप इसको डाउनलोड करेंगे मैं आपसे संपर्क कर लूंगा, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं री NEET 22 के बारे में। तो आप ये जो डीओ लेटर देख रहे हैं, NTA के डायरेक्टर श्री विनीत जोशी द्वारा डॉक्टर श्रीनिवास सर को लिखा गया है। इसमें यह कहा गया है कि कमेटी और ministry of health and family welfare की रिकमेंडेशन से इन सिक्स सेंटर पर री नीट होगा। जो ये सिक्स सेंटर हैं वो हैं कोलाम है केरला का, श्री गंगानगर राजस्थान का है, इसके बाद में होशंगाबाद है वो एमपी का है, कुशीनगर उत्तर प्रदेश का है, भिंड है एमपी का है और नागौर राजस्थान के हैं। तो ये छह सेंटर हैं। आगे एक कॉलम में ये इफेक्टेड, अफेक्टेड कैंडिडेट के बारे में भी बताया गया है, लेकिन इसमें सभी कैंडिडेट का एग्जाम होगा। जो इस कैंडिडेट के जितनी भी स्टूडेंट हैं इन कैंडिडेट का सभी का एग्जाम होगा इसमें। तो ये छह सेंटर पर एग्जाम होने वाला है। अभी आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि ये इंफॉर्मेशन ऑफिशियल है या नहीं, तो मैं आपको बता दूँ कि ये 100% ऑफिशियल है। राजस्थान के एक सांसद हैं हनुमान बेनीवाल, उन्होंने इस एग्जाम को रिकंडक्ट करवाने के लिए काफी एफर्ट्स किए हैं। इन्होंने, ये नागौर से हैं और नागौर का भी इसमें एक एग्जाम सेंटर इफेक्टेड है, इसलिए इन्होंने काफी सारा प्रयास किया है। तो इनके ट्विटर हैंडल पर ये डायरेक्टर सर का डीओ लेटर भी है और इन्होंने लिखा भी है कि हमने काफी प्रयास किए, इसके बाद में ये री नीट 6 सेंटर पर कंडक्ट होने जा रहा है। तो ये इंफॉर्मेशन बिल्कुल ही एक्यूरेट है, बिल्कुल ही ऑफिशियल है। इन 6 Centres पर एग्जाम री नीट कंडक्ट होगा। अब ये कौन सी डेट को कंडक्ट होगा, तो ये NTA ने अभी डेट डिक्लेयर नहीं की है, लेकिन मेरे रिलायबल सोर्सेज के अकॉर्डिंग ये 4 सितंबर 22 को कंडक्ट हो सकता है।
ये 4 सितंबर 22 को कंडक्ट होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। इसके बारे में डेट मैं आपको पॉसिबिलिटी की फिर से बता देता हूं कि ये 4 सितंबर 22 को कंडक्ट होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। तो ये इंफॉर्मेशन थी री नीट के बारे में। स्टूडेंट काफी दिनों से इंतजार कर रहे थे। इसके बाद जल्द ही री नीट होने के बाद आंसर की आने की पॉसिबिलिटी है और फिर रिजल्ट 10 से 15 के नियर बाई हम एक्सपेक्टेड कर रहे हैं कि ये 10 से 15 तक आ सकता है रिजल्ट इसका, क्योंकि जो री नीट के।